हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uk Education Universe YouTube channel पे। तो दोस्तों, आज की प्रथम क्लास हिंदी की टॉप ट्वेंटी विशेष सीरीज में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज से हम हिंदी की भी सीरीज को बढ़ा रहे हैं। इससे पहले हम लोगों ने राजपाल सिंह सर की पूरी सीरीज को कराया हुआ है। यदि अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसके प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डालूंगा, आप लोग उस सीरीज़ को भी ज़रूर देखें। वहाँ से अधिकतर जो क्वेश्चन है वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। आज का जो सीरीज है दोस्तों, ये हमारा ल्यूसेंट से मैंने कवर किया हुआ है और हिंदी की 20 जो क्वेश्चन है वो डेली आप लोगों के सामने हम लेकर आएंगे, जो काफ़ी महत्वपूर्ण एवं जो आपके सिलेबस है उसके अकॉर्डिंगली हम इसको बना के ला रहे हैं। तो जो ये वीडियोस है, जो हिंदी की वीडियो है दोस्तों, ये उत्तराखंड से संबंधित अभ्यर्थी तो इसको देख सकते हैं, साथ ही UP Police वाले अभ्यर्थी भी इस वीडियोस को देख सकते हैं। और साथ ही उत्तराखंड पुलिस दरोगा वाले अभ्यर्थियों के लिए एक विशेष सूचना है, बहुत जल्द हम लाइव आने का प्रयास कर रहे हैं और उत्तराखंड पुलिस दरोगा के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए रीजनिंग और मैथ्स की प्रॉपर वीडियोस लाने का भी प्रयास करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले जो हमारे टॉपिक हैं, सुबह ग्यारह बजे आप लोगों ने उत्तराखंड की सीरीज़ देखी होगी। अगर यदि अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो आप लोग उस सीरीज़ को ज़रूर देखें, वो भी हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड हो चुकी है। दो बजे हमारी हिंदी की डेली सीरीज आएगी आज से, तो दो बजे आप लोगों को हिंदी की वीडियोस भी हमारी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। और बाकी पाँच बजे आप लोगों को जीएस की डेली एक सीरीज़ देखने को मिलेगी, तो आप लोग उस सीरीज़ को भी ज़रूर देखें और बेहतर अनुभव लेने का प्रयास करें। तो दोस्तों ठीक है, बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया। तो दोस्तों, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। इससे पहले भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों, विशेष अगर आप लोगों को हिंदी भाषा के बारे में अगर यदि ज्ञान होगा तो आप लोगों को राजभाषा के लिए अगर हिंदी दिवस हम मनाते हैं तो चौदह सितंबर को हमारा मनाया जाता है। अधिकतर अभ्यर्थियों को ये पता होगा, क्योंकि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो हिंदी है उसको हमारी राजभाषा का दर्जा दिया गया था, इसीलिए हमारे हिंदी दिवस के रूप में इसे मनाया जाता है। तो दोस्तों ठीक है, अगर बात करेंगे इस क्वेश्चन के सही आंसर की तो चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास इसका राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, संविधान के किस अनुच्छेद, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है। तो दोस्तों देखिएगा, संविधान का जो अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन है उस पर किस विषय के बारे में वर्णन किया गया है, आप लोगों से इस तरीके से पूछा गया है। अच्छा, उसमें क्या कहा गया है कि संघ की राजभाषा, हिंदी को संघ की राजभाषा कहा गया है या फिर उच्चतम न्यायालय की भाषा कहा गया है, पत्राचार की भाषा या फिर हिंदी के विकास के निर्देश। तो दोस्तों अगर सही आंसर की मैं बात करूं तो हिंदी के विकास के निर्देशों की बात उस पर करी गई है, यानी कि आर्टिकल 351 के बारे में यदि अगर बात करा जाएगी तो हिंदी के विकास के लिए निर्देश इसमें दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा।
फिर देखिएगा निम्नलिखित में से कौन अयोगवाह है। तो दोस्तों अयोगवाह की यदि अगर हम बात करेंगे तो आप लोगों ने देखा होगा अयोगवाह के अंतर्गत कौन-कौन से हमारे आते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शन है विसर्ग, महाप्राण, संयुक्त व्यंजन और अल्पप्राण आपके पास ऑप्शन हैं। तो दोस्तों अयोगवाह आप लोगों ने देखा होगा, एक तो आपका विसर्ग आता है। विसर्ग में दोस्तों अनुस्वार और विसर्ग दो चीज़ें होती हैं हमारी। अगर अनुस्वार की बात करेंगे तो जिसके शीर्ष पर बिंदा होता है उसको अनुस्वार कहा जाता है, और जिसके पार्श्व पर दो बिंदे होंगे उनको हमारा क्या कहा जाता है, विसर्ग कहा जाता है। इस तरीके से आप लोग ध्यान रखेंगे। तो अयोगवाह के रूप में हमारा विसर्ग को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो ए है हमारा, ये इसका सही आंसर होगा। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। उसका कथन अतिशयोक्ति मात्र था। कहने का मतलब है दोस्तों आप लोगों को इस क्वेश्चन में वर्तनी पूछी गई है। बात करेंगे दोस्तों वर्तनी के इस प्रथम क्वेश्चन की आज के। तो देखिएगा इसमें आप लोगों से क्या पूछा गया है कि उसका कथन अतिशयोक्ति मात्र था। अतिशयोक्ति, तो देखिएगा अतिशयोक्ति, अब इसका सही उच्चारण की आपसे गुंजाइश कर रहा है, अतिशयोक्ति या फिर अतिशयोक्ति। तो दोस्तों अगर उच्चारण के आधार पर यदि अगर कहें तो लेखन के आधार पर जो अतिशयोक्ति लिखा जाता है वो किस प्रक्रिया से लिखा जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर जो डी है अतिशयोक्ति, ये आपका सही आंसर होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। फिर देखिएगा पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम है। तो दोस्तों पवित्र में पोधन इत्र पवित्र होता है। सबसे पहले आप लोगों को संधि विच्छेद करना आना बहुत जरूरी है। देखिएगा यण संधि, गुण संधि, अयादि संधि और वृद्धि संधि आप लोगों के पास ऑप्शन हैं। अगर मैं बात करूंगा तो पोधन इत्र होता है तो पवित्र हमारा किस में आ जाता है, अयादि संधि के एक वर्ग में आ जाता है। ऑप्शन नंबर जो सी है ये इसका राइट आंसर होगा। फिर देखिएगा नमस्ते का सही संधि विच्छेद है। तो दोस्तों नमस्ते का सही संधि विच्छेद मैंने आप लोगों को इससे पहले भी बताया था। यदि अगर आप लोगों को संधि विच्छेद करना आता है तो आप किसी भी क्वेश्चन को बड़े आसानी से हल कर लेंगे। फिर देखिएगा आपके पास ऑप्शन तो है नम नम धन स्ते, नमः धन स्ते, नमः धन स्ते और नमः धन ते। तो दोस्तों अगर सही आंसर की यदि अगर मैं बात करूँ तो नमः धन ते नमस्ते होता है आपका। ऑप्शन नंबर जो डी है ये इसका सही संधि विच्छेद के रूप में जाना जाता है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है। तो दोस्तों देखिएगा आवा, दिखावा, खावा यानी कि आवा आ रहा है, चढ़ावा तो आवा आ रहा है, लावा तो ला वा ला वा, ठीक हो गया। अगर बात करेंगे भुलावा तो लावा, भूलावा, भूलावा, तो जो लावा शब्द है मात्र एक, इस पर हमारा प्रत्यय नहीं देखने को मिल रहा है। बाकी सभी जितने भी हमारे दिखावा, चढ़ावा और भुलावा शब्द हैं इन पर हमारे आवा प्रत्यय जुड़ा हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। चौराहा में कौन सा समास है? तो दोस्तों जो चौराहा शब्द है हमारा, इसमें कौन सा समास है पूछा गया है। ऑप्शन हैं बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और द्विगु समास। अगर सही आंसर की बात करें तो दोस्तों चौराहा चार राहों का समूह की बात करी जा रही है। तो दोस्तों चार राहों के समूह या जहाँ पर कभी भी गणनाएं होती हैं, जहाँ पर कभी भी आपके संख्यावाचक शब्द आते हैं, वो आपके क्या हो गए हैं, द्विगु समास के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये इसका राइट आंसर होगा।
फिर देखिएगा, स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों जो शब्द स्वतंत्र सत्ता को धारण नहीं करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास है रूढ़ है, यौगिक है या फिर योगरूढ़ है। तो दोस्तों अगर सही आंसर की मैं बात करूं तो वो यौगिक शब्द कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है ये इसका राइट आंसर होगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं आपसे पूछा गया है। आपके पास ऑप्शंस हैं दो, चार, छः और आठ। तो दोस्तों अगर सही आंसर की यदि अगर हम बात करें तो उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है ये इसका राइट आंसर होगा। फिर देखिएगा, बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, इस वाक्य में बुढ़ापा शब्द की संज्ञा बताइए। अच्छा दोस्तों बुढ़ापा जो शब्द है उस पर कौन सी संज्ञा है वो बताइए कह रहा है। तो देखिएगा, जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा या फिर इनमें से कोई नहीं। आपके पास चार ऑप्शंस हैं। तो दोस्तों अगर बुढ़ापे की अगर मैं बात करूं तो बचपन है, बुढ़ापा है और मिठास है। तो दोस्तों इनको केवल फील करा जा सकता है, ऐसी चीज़ें जिनको हम केवल फील कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं या फिर जिनकी कल्पनाएं कर सकते हैं, जिनके लिए हम अपने भावों को प्रकट कर सकते हैं, तो वो सब सभी चीज़ें हमारे किसके अंतर्गत आती हैं, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आती है। तो, तो जो हमारे बुढ़ापा शब्द है इसको भी हम भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत ही लेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो सी है ये इसका राइट आंसर होगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अपादान कारक है? तो दोस्तों देखिएगा, अपादान कारक आप लोगों को पहचानना है। आठ हमारे कारक होते हैं, उन सभी कारकों में से आप लोगों को अभी अपादान कारक से संबंधित एक सेंटेंस दिया गया है जिसको आपने इनमें से पहचानना है। देखिएगा, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है। तो दोस्तों इंस्ट्रूमेंटल हो गया है, किसी उपकरण के द्वारा किसी पर कार्य किया जा रहा है, कहने का मतलब क्या हो जाएगा, करण कारक हो जाएगा। वह भूख से बेचैन है, तो दोस्तों वह भूख से बेचैन है, फिर भी वही चीज़ हो रही है। फिर देखिएगा, लड़का पेड़ से गिरा तो अलगाव की भावनाएं आ रही हैं। ध्यान दीजिएगा, लड़का पेड़ से गिरा यानी कि किसी चीज़ से अलग होने की भावनाएं जहाँ पर प्रकट की जाएंगी तो वहाँ पर हमारा अपादान कारक होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो अभी तक के लिए हमारा राइट आंसर होगा। फिर देखिएगा, साधुओं की संगति से बुद्धि सुधरती है, तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो सी है यही हमारा राइट आंसर होगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की, निम्न में से इंद्र का पर्यायवाची शब्द है। तो दोस्तों इंद्र का पर्यायवाची शब्द पूछा गया है। देखिएगा, बाजीगर, राजराज, माधव और विनायक आप लोगों के पास ऑप्शन हैं। यदि अगर सही आंसर की मैं बात करूं तो जो माधव होता है दोस्तों ये हमारा इंद्र का पर्यायवाची के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प किरण का पर्यायवाची नहीं है? तो दोस्तों किरण का पर्यायवाची नहीं है कह रहा है। देखिएगा, अंशु, प्रकाश, रश्मि और मयूख आपके पास ऑप्शन देखने को मिल रही है। तो दोस्तों अगर सही आंसर की मैं बात करूँ तो अंशु, रश्मि, मयूख तो होता है, लेकिन जो प्रकाश है ये नहीं होता है। प्रकाश हमारा रोशनी का होता है, उजाले का होता है। ऑप्शन नंबर जो बी है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
बात करेंगे उद्धत का विलोम शब्द है। तो दोस्तों उद्धत का विलोम शब्द हमारा क्या हो जाएगा? सौख्य है, सौम्य है, उत्तम और कोमल है। इससे पहले पूछा गया क्वेश्चन है। तो दोस्तों उद्धत का जो विलोम शब्द है वो हमारा क्या होता है? सौम्य होता है। ऑप्शन नंबर जो बी है ये इसका राइट आंसर देखने को मिलेगा। फिर देखिएगा, अनुशासनात्मक कार्यवाही की प्रक्रिया के फलस्वरूप पद से नीचे उतरना कहलाता है। तो दोस्तों जो हमारा अनुशासनात्मक कार्यवाही है उसकी प्रक्रिया के फलस्वरूप आपके कोई पद है, उस पद से यदि अगर आप नीचे उतरते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? अगर आगे को पढ़ेंगे तो, तो पदोन्नति कहा जाता है। अगर नीचे को उतर रहे हैं तो उसे क्या कहा जाएगा, ये आपसे पूछा गया है। तो दोस्तों प्रोन्नति कहा जाता है, पदोन्नति कहा जाता है, पदावधि या फिर पदावनति कहा जाता है। तो पदोन्नति तो आप समझ गए होंगे, मैंने इससे पहले बता चुका हूँ कि पदोन्नति अगर पद आपका आगे बढ़ेगा तो उसको पदोन्नति कहा जाएगा, लेकिन जब पद आपका नीचे को गिर रहा है तो उसको आपका पदावनति कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो डी है ये इसका राइट आंसर होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बचपन और जवानी के बीच की अवस्था के लिए एक शब्द है। तो दोस्तों बचपन और जवानी के बीच की जो अवस्था है उसके लिए एक शब्द की बात यहाँ पर करी गई है। तो नवयुवा, नवोठा, वयसंधि और वयस्कता आपके पास ऑप्शंस हैं। अगर सही आंसर की अगर बात करें तो दोस्तों वयः संधि इसे कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 की। फिसल पड़े तो हर गंगे लोकोक्ति का अर्थ है। तो दोस्तों फिसल पड़े तो हर गंगे लोकोक्ति का अर्थ है, कहने का मतलब है मजबूरी में काम पड़ना, नुकसान उठाना, एक साथ दो काम करना या फिर विपत्ति पड़ने पर ईश्वर का स्मरण करना। तो दोस्तों आपके पास चार ऑप्शंस हैं। अगर सही आंसर की बात करें तो फिसल पड़े तो हर गंगे कहने का मतलब है कि मजबूरी में काम पड़ना। ऑप्शन नंबर जो ए है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिएगा केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। उन्नीस सौ अट्ठावन में, 1960 में, 1961 और उन्नीस सौ तिरसठ आपके पास ऑप्शंस हैं। केंद्रीय हिंदी निदेशालय दोस्तों हमारा दिल्ली में है, लेकिन अभी इसको हैदराबाद स्थानांतरित करने की अपील करी जा रही है। तो देखिएगा जो हिंदी निदेशालय है आ, हम फिलहाल के लिए इसको दिल्ली ही मानेंगे। तो उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ साठ और उन्नीस सौ इकसठ और उन्नीस सौ तिरसठ आपके पास ऑप्शन है। अगर सही आंसर की बात करें तो उन्नीस सौ इकसठ में केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना दिल्ली में करी गई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। फिर देखिएगा तालू से जीभ न लगना मुहावरे का अर्थ है। तो दोस्तों तालू से जीभ का न लगना मुहावरे का क्या अर्थ है? देखिएगा भूख से पड़पड़ाना, पड़पना या फिर प्यास से परेशान होना, चुप न रहना या फिर स्वाद न मिलना। तो दोस्तों अगर बात करेंगे कि तालू से जीभ न मिलना, तो दोस्तों चुप न रहना यानी कि जो बोलते रहता है, यानी कि बहुत ज़्यादा जो बोलता है, तो उसके लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया है कि चुप न रहना। चुप न रहना कहने का मतलब यदि अगर आदमी बोलते रहेगा तो उसकी जो तालू है वो जीभ है वो तालू से नहीं लगेगी। कहने का मतलब है चुप न रहना, इस मुहावरे का अर्थ निकलता है। यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है ये इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों आज के हिंदी के ट्वेंटी क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस करे और इसी के साथ हम आज शाम पाँच बजे फिर से ट्वेंटी क्वेश्चन जीएस के भी डिस्कस करेंगे, जिसको आप लोग ज़रूर अटैम्प्ट करिएगा।
और उसके बाद हम डेली प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं। यदि अगर आप लोगों ने नहीं देखा है, मैं फिर से एक बार आप लोगों को टाइम टेबल बता रहा हूँ। सुबह सुबह ग्यारह ए एम पे हमारी उत्तराखंड की एक क्लास चलती है। बात करेंगे दो पी एम पे, तो दो पी एम में हमारी जो हिंदी है, हिंदी की एक वीडियो अब आपकी अपलोड होती है और पाँच पी एम में एक जी एस की वीडियो हमारी अपलोड होती है। तो आप लोग इन सभी वीडियोस को ज़रूर देखें और बेहतर अनुभव लेने का प्रयास करें। और यदि अगर आप लोगों को ये वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करें। आप लोग यदि हमें इस अनुभव का अच्छा फील कराएंगे तो हम बेहतर प्रयास और इस पे जो कुछ कमियां रह रही हैं, यदि अगर आप लोग फीडबैक देंगे तो हम उन पर बेहतर प्रयास करने का प्रयास करेंगे। यदि अगर आप लोगों के मन में अगर कोई ऐसे ऑथेंटिक बुक हैं जिन पे वीडियोस बनानी है और जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आंसर आप लोगों को प्रोवाइड कराने हैं तो आप लोग वो सजेशन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि अगर आप लोगों को ये सीरीज पसंद आया हुआ हो तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, बाकी लाइक करें, कमेंट करें और बने रहिएगा Uk Education Universe YouTube channel के साथ। धन्यवाद।